आज हम बात कर रहे हैं Indiagro ब्रांड के ऊपर, जो कि एक सर्टिफाइड प्रोडक्ट है, अपने सर्टिफाइड सारे प्रोडक्ट से जो organic agriculture से को बिलोंग करते हैं। आज हमारे पास में सर्टिफाइड प्रोडक्ट्स organic agriculture के लिए है। मार्केट में बहुत सारे organic प्रोडक्ट्स के नाम से बिकते हैं, बट सर्टिफिकेशन होता ही नहीं है उनके पास में, राइट। और आज अगर हम बात करें कि agriculture की, तो agriculture एक ऐसा सेक्टर है जो आज इंडिया में बहुत बूमिंग सेक्टर है। क्योंकि पहले आप देखते होंगे कि जो पेस्टिसाइड्स की दुकानें थी वो कहीं-कहीं पे कुछ-कुछ दुकानें हुआ करती थी, लेकिन आज के समय में आपको गांव-गांव में पेस्टिसाइड्स की दुकानें मिल जाएंगी जिनका टर्नओवर करोड़ों में है। छोटे से छोटे गांव में भी दुकान अगर है तो उसका टर्नओवर करोड़ों में है। तो ये एक बहुत ही बूमिंग सेक्टर है और हमको इसका अगर नॉलेज अगर हमारे पास में अपने प्रोडक्ट्स का और इसका आगे देखिए, हमको रॉ नॉलेज नहीं लेना है खेती का कि कैसे पौधा उगेगा, कौन सी दवाई किस टाइम क्या, वो सब जाने दो वो, क्योंकि अगर हम पेस्टिसाइड्स में घुसेंगे, अगर हम केमिकल फार्मिंग में अगर हम घुसेंगे तो वहां पर तो बहुत लफड़ा है। तो हमको वो सब चीजों में नहीं घुसना है। हमको सिर्फ और सिर्फ हमारे प्रोडक्ट का नॉलेज अगर हमारे पास में है, अगर हम फील्ड में है, तो ये चीजें आपको बहुत बेहतरीन रिजल्ट देगी और आपको ये business जो है ना बल्क में आएगा, एक बड़े अमाउंट में आपको business आएगा। और mi life आपको जो इनकम देता है वो देता है टर्नओवर के ऊपर। इसके लिए आज के समय के आप अचीवमेंट जितने भी लोगों के अगर देख रहे हो ना, और जो फास्टेस्ट अचीवमेंट हो रहे हैं, उनका एक मुख्य कारण क्या है? उनका मुख्य कारण है कि टर्नओवर, एक बड़ा टर्नओवर। उनका मुख्य कारण क्या है? एक बड़ा टर्नओवर। और ये बड़ा टर्नओवर आ रहा है agriculture से। तो जितने भी हमारे Indiagro ब्रांड है आज नंबर वन पर है mi lifestyle में। पहले हमारा Elements on and on brand जैसे नंबर वन पे था, आज हमारा Indiagro ब्रांड नंबर वन पे टर्नओवर के मामले में, क्योंकि एक बहुत बड़ा टर्नओवर ये देता है। तो हमको इसके बारे में एक अच्छा नॉलेज बहुत जरूरी है। बहुत डीप नॉलेज नहीं बोल रहा हूँ, बट एक रॉ नॉलेज, एक, एक ऊपर का एक नॉलेज जो हमको चाहिए वो इस हमारी फील्ड का हमको होना बहुत जरूरी है, जिसके ऊपर आज हम चर्चा करने के लिए बैठे हुए हैं, ठीक है। सो अब सबसे पहली चीज है कि हमारे ये आ, सारी चीजें किस तरीके से किसानों के साथ में कम्युनिकेट करना है उसके ऊपर है। प्रोडक्ट्स के नॉलेज के साथ में किसानों से किस तरीके से कम्युनिकेट करना है वो उसके ऊपर है। तो आज आपने जैसे उनको बताया, देखो भाई आज हम Indiagro ब्रांड से, ये पीपीटी पे मैं शेयर कर दूंगा आपको। आज जैसे आप बताते हैं कि भाई मैं Indiagro ब्रांड हमारा है जो organic प्रोडक्ट सर्टिफाइड प्रोडक्ट्स के साथ में है, और आज हमारे सर्टिफिकेशन यहाँ पर देख सकते हैं, इको सर्ट सर्टिफिकेशन है, राइट। इको सर्टिफिकेशन, इको मतलब आप देखते हैं ना, आ, क्या बोलना चाहिए, इको फ्रेंडली, राइट। तो ऐसा इको सर्टिफिकेशन, सर्टिफिकेशन का cert, eco, eco certification input मतलब हमारे जितने भी प्रोडक्ट हैं उसमें जो भी चीजें यूज की गई है वो क्या है, इको फ्रेंडली है, और ये इको सर्ट का सर्टिफिकेशन ये मिला हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हो अपने सारे प्रोडक्ट्स के आपको यहाँ पर नाम देखने के लिए मिल जाएंगे, राइट। ये इस तरीके से ये क्या है हमारा सारे प्रोडक्ट्स का सर्टिफिकेशन इस तरीके से यहाँ पर मिला हुआ है। एक जैविक हमारे जो प्रोडक्ट organic है उनका सर्टिफिकेशन मिला हुआ है। अब बात करते हैं कि हमको यहाँ पर किस तरीके से बात करनी है, हमको यहाँ पर किस तरीके से किसानों से बात करनी है उसके ऊपर बात करते हैं।
ठीक है। तो अब यहाँ पर सबसे पहली चीज है कि हमको मालूम होना चाहिए कि आज प्रॉब्लम क्या है। अगर हमको प्रॉब्लम मालूम होगी तो हम सॉल्यूशन दे पाएँगे, राइट। अगर हमको प्रॉब्लम मालूम नहीं है तो हम सॉल्यूशन नहीं दे पाएँगे, सीधी बात है। अगर हमको प्रॉब्लम ही नहीं मालूम नहीं है तो हम किसी को भी कोई सॉल्यूशन नहीं दे पाएँगे। सो राइट, आज हमारे पास में क्या प्रॉब्लम है, पहले इसके ऊपर बात करते हैं। आप जब किसानों को बात करोगे तो किसान इस बात को हंड्रेड परसेंट मानेगा जो ये आप पॉइंट्स बताओगे कि भाई आज किसानों की समस्या क्या है। देखो, प्रोडक्ट्स बताना तो वो तो बहुत क्या बोलना चाहिए कि बहुत थोड़ी सी देर का काम है। इंपॉर्टेंट चीज फोकस कहाँ पर करना है, फोकस उसकी प्रॉब्लम के ऊपर करना है कि उसकी प्रॉब्लम अगर वो समझ गया, अगर वो ये समझ गया कि नहीं यार ये जो मैडम या सर ये जो बात कर रहे हैं ये वाकई में ये ये मुद्दा तो है, तो प्रोडक्ट तो आराम से वो ले लेगा, राइट। तो आज हमको जब किसानों से बात करना है तो सबसे पहली चीज क्या बात कर सकते हैं कि भाई आज के समय में हमारी जो जमीन है वो कितनी सख्त हो गई है। और किसान को भी मालूम है कि आज के समय में ये जमीन बहुत सख्त हो गई है, और जमीन सख्त होने के कारण क्या हो रहा है, जमीन सख्त होने के कारण जमीन सख्त होने के कारण क्या हो रहा है, आज उसकी जो लागत है वो कहीं ना कहीं बढ़ती जा रही है। लागत कैसे बढ़ रही है, आज देखिए हर एक चीज के लिए ट्रैक्टर का इस्तेमाल हो रहा है, बोनी बखरनी से लेकर हर एक चीज में ट्रैक्टर का इस्तेमाल होता है। जमीन जितना सख्त होगी तो क्या होगा कि ज्यादा हार्स पावर का ट्रैक्टर लाना पड़ेगा, ज्यादा हार्स पावर का ट्रैक्टर यूज करना पड़ेगा। जितना ज्यादा हार्स पावर का ट्रैक्टर यूज होगा उतना ही ज्यादा डीजल की खपत होगी, उतना ही ज्यादा डीजल की खपत होगी, और जितनी डीजल की खपत होगी उतनी और लागत क्या होगी, बढ़ती जाएगी। तो जमीन जो है कि बहुत हार्ड हो गई है, और हार्ड होने के कारण क्या हो गया है ना कि मतलब अम, क्या बोलना चाहिए उसको, एक सूरज की जो रोशनी है, सूरज की जो रोशनी है वो जमीन के अंदर तक नहीं जाती है। इसके कारण क्या होते जा रहा है कि हमारे यहाँ पर फंगस जो है, फंगस बहुत ज्यादा होते जा रहा है। क्योंकि देखिए आप भी जानते हैं कि कहीं पे अंधेरी जगह जहाँ पर रहेगी, जहाँ पर कोई जाता आता नहीं है, वहाँ पर आप खुद देखते होंगे कि फंगस लग जाती है। तो जमीन के नीचे क्या होते जा रहा है, फंगस लगती जा रही है, क्योंकि सूरज का जो रोशनी है वो जमीन के अंदर तक नहीं जा रहा है, पहला तो। दूसरा क्या होते जा रहा है कि दूसरा ये होते जा रहा है कि आपका पानी, आप खुद देखते होंगे कि पानी जो है वो जमीन के ऊपर या तो जमा हो जाता है या बह जाता है। ये जमीन सख्त होने के कारण जमीन के ऊपर या तो वो जमा हुआ रहता है या फिर बह जाता है। बह जाने से क्या होता है कि वो जमीन के अंदर तक नहीं जाता है। बेटा एक मिनट, जमीन के अंदर तक पानी नहीं जाता है। और अगर वो जमीन के अंदर तक नहीं जाता है तो आप भी देखते होंगे कि आज के समय में वाटर लेवल कितना नीचे जाते जा रहा है। वाटर लेवल नीचे जाते जा रहा है। पहले क्या होता था, सड़कें भी कच्ची हुआ करती थी, सड़कें भी कच्चे हुआ करती थी और आ, सब कच्चा हुआ करता था, तो पानी आता था और पानी कहाँ चला जाता था, जमीन में चला जाता था। अब क्या होता है, सड़कें पक्की होती चली गई तो आ, पानी आता है और नालियों के थ्रू होते हुए सब निकल जाता है। अब वो हुई पक्की, तो उसके बाद में क्या हो गया, अब हमारी जो खेती जहाँ पर होती है, क्योंकि भारत देश में बहुत बड़ा एग्रीकल्चर लैंड है, तो अब जो खेती होती तो जमीन सख्त होने के कारण क्या हो गया, वो पानी भी खेतों से बह के कहाँ निकल जाता है, बाहर निकल जाता है, तो वो हमारा वाटर लेवल गिरते जा रहा है। दूसरी चीज, पानी या तो वो क्या है, जमा हुआ है। अब जमा हुआ है तो क्या है, फसलें खराब होती हैं, उनमें फंगस लगता है, फसलें खराब हो जाती हैं, जड़ें उनकी गलने लगती हैं। तो अब ये सब चीजें किस कारण से हो रही है, हमारी जमीन क्या हो गई है, सख्त हो गई है, इस कारण से ये सारी चीजें होती जा रही हैं। तो यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई। अब क्या होते जा रहा है, जमीन सख्त होने के कारण क्या है कि जड़ों का छोटा रह जाना, जड़ें कैसी हो रही हैं, छोटी हो जाती हैं। आप देखेंगे अगर जमीन अगर हमारी बहुत सख्त है या कोई भी चीज अगर सख्त है, तो कोई भी चीज एक समय एक सीमा तक जाएगी और उसके बाद में वो रुक जाएगी, क्योंकि अब वो सख्त हो गया ना, तो वहाँ से वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है। अब जमीन सख्त होने के कारण क्या हो गया कि जड़ें छोटी रह जाती है, उनका सही से विकास नहीं हो पाता, और जड़ें अगर छोटी रह जाती हैं तो हमारा जो तना है, हमारा जो पौधा है, वो हमारा कमजोर हो जाता है, क्योंकि जड़ें जितनी अच्छी रहेंगी उतना ही क्या होगा, हमारा पौधा मजबूत होगा। तो जड़ों का क्या है कि विकास नहीं हो पाता, जड़ें छोटी रह जाती हैं। अगला, मित्र कीटाणुओं जैसे केचुओं, माइक्रोबैक्टीरिया की संख्या में कमी। अब हमारे केचुओं की कमी, तो अब यहाँ पे क्या हो गया, फंगस का बता दिया मैंने आपको, पानी का बता दिया क्या तकलीफ आ रहा है। दूसरा चीज है, अब मित्र कीटाणु जैसे केचुआ की कमी, ये एक बहुत बड़ा कारण है। आज अब केचुए खेत में नहीं मिलते हैं आज के समय में, और केचुए जब खेत में नहीं मिलते हैं तो उससे क्या हो रहा है मालूम है, उससे ये होते जा रहा है कि हमारी जो जमीन है, केचुए का काम क्या होता है, केचुआ नीचे जमीन में दो तीन फीट तक जो है वो लगातार नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर होता है। तो जमीन में जब वो लगातार नीचे ऊपर नीचे ऊपर होता है ना, तो क्या होता है, उससे बहुत सारे वो गड्ढे बना, बहुत सारे होल्स बनाता है, बहुत सारे रास्ते वो बनाता है। जब बहुत सारे रास्ते बनाता है तो क्या होता है कि जो सूरज का ताप है वो उन रास्तों से क्या होता है, नीचे तक जाता है। पहला। दूसरा, दूसरा चीज क्या होता है, हमारी जमीन जो होती है वो भुरभुरी होती है, जिससे क्या होता है कि जड़ें जमीन भुरभुरी होती है तो जमीन अंदर से जो होना है वो अच्छी होती है, और जो पानी आता है वो उन रास्तों से होते हुए कहाँ चला जाता है, जमीन में अंदर चला जाता है, नीचे चला जाता है। तो ये कब काम आता है, जब पानी की बहुत कमी होती है तो वो जड़ों के साथ में क्या होता है, पौधे तक पानी को पहुंचाता है। और जब अगर पानी ज्यादा मात्रा में गिर रहा है तो वो नीचे कहाँ चला जाता है, जमीन में अंदर चला जाता है। तो केचुए एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं हमारी खेती में, हमारी जमीन में। लेकिन आज के समय में वो देखने को नहीं मिलते, because of pesticides के कारण आज उनका वजूद जो है वो खत्म हो चुका है, तो वहाँ पर वो दिखते नहीं है। और वो इतने फ्री के मजदूर है ना हमारे जो मजदूर, अगर आप कोई भी व्यक्ति, जब आप उससे किसान से बात करोगे, कोई भी व्यक्ति प्लाऊ करता है या फिर आपका बखरनी वगैरह करेगा तो कितना करेगा, चार पांच छह आठ इंच तक करता है। लेकिन केचुए दो तीन फीट तक ऊपर नीचे होते हैं और एक जमीन को बहुत वेल मेंटेन्ड वो करते हैं, तो वहाँ पर उनकी भी कमी हो गई है। मैं आपको डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप इस, जब मैं आपको वीडियो शेयर कर दूँगा तो आप इसको बार बार सुनेगा, बार बार सुनेगा तो आपको वो आइडिया आ जाएगा, अच्छा मुझे ये बात करनी है, ठीक है। उसके बाद मिट्टी और पौधों में फंगस और वायरस का ज्यादा अटैक। जैसे मैंने आपको बताया भाई, जमीन में क्या हार्डनेस आ गई है, सूरज नहीं पहुँच पाता अंदर तक, उसका ताप नहीं पहुँच पाता है, बहुत सारी दवाइयाँ सब जल रही, सब अंदर सड़ रही हैं, उन सब के कारण क्या होते जा रहा है कि फंगस का अटैक। आज आप देखोगे तो हर फसल में आपको फंगस का अटैक मिलेगा। आप चना लगा लो, इवन आप गेहूँ लगा लो, धान लगा लो, हर एक फसल में आपको क्या मिलेगा, इवन मूंग लगा लो, आज के समय में आपको हर फसल में क्या मिलेगा, फंगस का अटैक आपको मिलेगा। तो ये फंगस का ये अटैक होते जा रहा है। वायरस, आज के समय में सब फसलों में लगभग वायरस आ ही रहा है। तो ये सब चीजें किसके कारण हो रही हैं, ये एक मूल समस्या है किसान की, जिस जो आज जिस तरीके से वो खेती कर रहा है उसके कारण ये समस्याएँ होती जा रही है। उसका जल स्तर में कमी, मैं ये बता चुका हूं मैं आपको, पानी बह जाता है मिट्टी हार्डनेस है तो जल स्तर में कमी आ रही, जमीन में पानी के अवशोषण की कमी, जमीन बहुत हार्ड है, पानी अवशोषित नहीं कर पाती, पानी बह जाता है या जमीन पर रहता है, तो क्या होने लगा है, पानी अंदर तक जाता नहीं है, इसके लिए फसलें भी खराब होती हैं, और जब पानी की कमी आती है उस समय फसलें सूख जाती हैं। उर्वरक क्षमता की कमी होना, इतना पेस्टिसाइड्स केमिकल डाल रहे हैं कि क्या होते जा रहा है, जमीन की जो उर्वरक क्षमता है वो खत्म होती जा रही है, जमीन की जो पैदा करने की क्षमता है वो खत्म होती जा रही है। आज के समय में आप देखोगे तो बिना खाद का पैदा करना मतलब बहुत मुश्किल हो चुका है। ये सब किस लिए हो रहा है, ये उसी तरीके से जिस तरीके से एक डायबिटिक पेशेंट होता है ना जिसको इंसुलिन लगता है, तो इंसुलिन के बिना उसका खाना ही नहीं होता है, तो उसी तरीके से ये हो गया है कि बिना खाद के क्या होते जा रहा है, बिना खाद के पैदावार हो ही नहीं रही है, ठीक है। उसके बाद मिट्टी में पौधों पर कीड़े इल्लियों के कारण फसल खराब। आज के समय में इतने कीड़े इल्लियां लगते जा रहे हैं, लगातार नई नई वेराइटीज बढ़ती जा रही है, because of हम जितना भी पेस्टिसाइड्स डाल रहे हैं, ये पेस्टिसाइड्स क्या कर रहे हैं, नए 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 और नई नई तरीके की जो इल्लियां कीड़े पैदा करते जा रहे हैं, पिछले वाले इम्यून होते जा रहे हैं और उनसे नई नई जनरेशंस और पैदा होती चली जा रही है, जो बहुत खतरनाक तरीके से हमारे पौधों को नुकसान पहुँचा रही है। लगातार नई बीमारियाँ आ रही हैं, ऐसी ऐसी बीमारियाँ आ रही हैं कि मतलब हर बार किसानों के लिए वो नया हो जाता है कि अरे यार ये बीमारी कैसे आ गई। खरपतवार की ज्यादा मात्रा, खरपतवार आप देखोगे तो पहले और आज में बहुत अंतर आ गया है। पहले कुछ गिनती की खरपतवार होती थी, आज इतनी सारी वैरायटी है खरपतवार की कि किसान उनको या तो अपना खरपतवार नाशक डालते डालते या फिर उनको निंदवाते निंदवाते थक जाता है। तो ये जो खरपतवार है उसमें क्या हो गई है कि बहुत ज्यादा मात्रा बढ़ती जा रही है, ये भी किसान की बहुत मूल समस्या है। और ज्यादा खाद यूरिया डीएपी डालने पर भी सही काम न करना, मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में किसान क्या डाल रहा है, यूरिया डाल रहा है, जो पहले डालता था और आज डाल रहा है उसमें बहुत अंतर आ गया है। जो पहले डीएपी डाल रहा था आज डाल रहा है उसमें बहुत अंतर आ गया। लगातार यूरिया डीएपी का छिड़काव वो करते जा रहा है, और ये सब करने से क्या होते जा रहा है, उसका फिर भी सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। जमीन के अंदर खाद सब पड़ी हुई है लेकिन वो काम नहीं करती, क्यों? क्योंकि माइक्रो बैक्टीरिया तो है ही नहीं। ये जो मैंने पॉइंट बताया था ना, माइक्रो बैक्टीरिया, ये है ही नहीं।
माइक्रोबैक्टीरिया लगातार खत्म होते जा रहे हैं। और आपके जो पौधे की ये जो जड़ है, ये जो जड़ है आपके पौधे की, आपने खाद डाला, लेकिन यहाँ पर क्या है, बहुत सारे माइक्रोबैक्टीरिया है, बहुत सारे माइक्रोबैक्टीरिया, लाखों करोड़ों अरबों माइक्रोबैक्टीरिया, और ये क्या काम करते हैं, इस खाद को जड़ों तक लेकर जाने का काम करते हैं। ये जड़ और खाद के बीच में एक क्या करते हैं, एक कम्युनिकेशन का काम करते हैं, जिससे खाद क्या होती है, जड़ों पर जाकर फिर वो काम करती है। तो अब क्या हो रहा है, जब है ही नहीं, माइक्रोबैक्टीरिया बहुत कम हो गए, तो खाद आप कितनी भी डालते जाओ वो यूटिलाइज हो ही नहीं रही है, और ये समस्या दिनों दिन और लगातार और बढ़ती जा रही है। उसके बाद अधिक मात्रा में फर्टिलाइजर, हर बार आप देखोगे तो लगातार नए नए फर्टिलाइजर, नया नया कॉम्बिनेशन, नया नया चीज, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ क्या होते जा रहा है, डलते जा रहा है लगातार। ये इनकी मात्राएँ क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। क्योंकि जब आप डाल रहे हैं, जैसे मान के चलिए इल्ली में डाल रहे हैं, किसी भी चीज में डाल रहे हैं, सही तरीके से काम नहीं करता है, फिर किसान और मात्रा में डालता है। उसके बाद ज्यादा लागत का लगना, और इन सब चीजों से उसकी लागत क्या होती जा रही है, लगातार बढ़ती जा रही है। तो आपने किसानों को ये सब बातें इस तरीके से जब आप करोगे ना, ये सारे पॉइंट्स उनके सामने रखोगे ना, तो उसका आधा माइंडसेट तो यही हो जाएगा कि नहीं यार मुझे अपनी पद्धति को बदलने की जरूरत है। वो ये समझ जाएगा कि मुझे अपनी पद्धति को बदलने की जरूरत है। ठीक है। तो अब यहाँ से जब बात करोगे तो बोलना देखो यार ये सब चीजें अब आप मुझे बताइए सर, ये जो समस्या मैंने आपको जितनी भी बताई क्या आपके साथ है या नहीं है? तो क्या बोलेगा, यस है। तो आज आप जिस पद्धति के साथ में खेती कर रहे हो, उसी पद्धति के साथ में खेती करने से क्या इनमें कोई बदलाव आएगा? जो भी आज आप खेती कर रहे हो वो करते हुए जिस पद्धति से आप कर रहे हो उससे कोई भी बदलाव आने वाला नहीं है। तो आज मैं जो आपके सामने लेकर आया हूं, जिस पद्धति से खेती करने की हम बात कर रहे हैं, आज उससे मैं आपके सामने बात करने जा रहा हूं। हमारे बहुत ही अच्छे यूनिक प्रोडक्ट्स हैं, हमारे बहुत ही अच्छे यूनिक प्रोडक्ट्स हैं, और जो किसमें आते हैं, वृक्ष आयुर्वेदा, जो वृक्ष आयुर्वेदा सिद्धांत पे बने हुए हैं। किसमें, वृक्ष आयुर्वेदा सिद्धांत पर बने हुए हैं। तो आज मैं आपको वो चीज बता रहा हूँ। फिर ये हमारे प्रोडक्ट्स हो गए जिसके बारे में बताया हमने। अब सबसे पहला क्या हो गया हमारा, भूअस्त्र। सारी चीजों के हमारे ये सर्टिफिकेशन है। यहाँ पर हमारे हर प्रोडक्ट पे आप देखोगे तो जैसे इस पे लिखा हुआ है बायो, ये इको सर्ट सर्टिफिकेशन वगैरह, ये सब सर्टिफिकेशन यहाँ पर लिखा हुआ है। अब भूअस्त्र काम क्या करता है, देखिए अब यहाँ से आ गया कि प्रोडक्ट के ऊपर आ गए अब हम। तो प्रोडक्ट क्या क्या करता है, तो भूअस्त्र सुपर मिट्टी में पैदा होने वाले कीड़े जैसे सफेद ग्रब, क्रिकेट काटने वाले कीड़े, घोंघे, दीमक, फसलों में होने वाली बहुत सारी बीमारी जो बार बार नुकसान पहुंचाती है, उनको खत्म करने के लिए एक जैविक समाधान है। समझ गए? जितने भी हमारी जमीन में जो कीड़े होते हैं, इल्लियां हैं, दीमक है, घोंघे हैं, जो भी है, जो हमारी फसल को नीचे से, ये हमारी जड़ को, हमारे पौधे को जो नीचे से खराब करते हैं, इन सब के ऊपर कौन काम करता है, भूअस्त्र काम करता है। यह एक दानेदार फॉर्मूला है, इसको क्या बोलते हैं, ग्रेनुअल।
ग्रेनुअल फॉर्म, एक दानेदार फॉर्मूला है। और ये दानेदार फॉर्मूला क्या होता है, ये 180 डेज हमारे जमीन में पौधे की जड़ों के साथ में चिपका हुआ रहता है। 180 डेज हमारे पौधे में जड़ों के साथ में ये चिपका हुआ रहता है। और ये हमारे पौधे के साथ जब रहता है तो कोई भी अगर कीड़ा इल्ली ने जैसे ही हमारी जड़ के पास में, मान के चलिए ये कोई कीड़ा है, ये जैसे ही जड़ के संपर्क में आएगा, तो जैसे ही जड़ के संपर्क में आएगा तो क्या हो जाएगा, इसका मुँह चोक हो जाएगा, इसको ब्रेन हेमरेज हो जाएगा, बॉडी पैरालाइज्ड हो जाएगी और ये वहीं खत्म हो जाएगा। तो इस सिद्धांत के ऊपर काम करता है। देखिए मैं आपको बहुत डीप में अभी नहीं बताऊँगा क्योंकि क्या है आपके लिए नया है, तो ऐसा डीप में बताने जाऊँगा तो ऊपर नीचे सब गायब हो जाएगा। तो एक, एक खाली बेसिक बेसिक बात मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से, और मार्केट में 180 डेज वाला कोई भी फॉर्मूला मार्केट में नहीं है जो हमारे पास में है। 180 दिन पौधों की जड़ों में ये क्या रहेगा, साथ में चिपका हुआ रहेगा। केचुए जैसे लाभकारी कीड़ों को ये बढ़ावा देता है। केचुए जैसे लाभकारी कीड़ों को क्या देता है, ये बढ़ावा देता है। जमीन की उर्वरक क्षमता को बढ़ाता है। जमीन की जो उर्वरक क्षमता है क्या करता है, उसको ये बढ़ाने का काम करता है। जमीन को भुरभुरा बनाता है। जमीन जितनी हमारी भुरभुरी रहेगी उतना ही हमारा पौधे की जड़ें ज्यादा अच्छे से ग्रोथ करेंगी, उतना ही हमारे पौधों की जड़ों का लंबा और गहरा फैलाव होगा, और जितनी जड़ें अच्छी रहेंगी उतना ही हमारा तना और हमारा पौधा अच्छा रहेगा, राइट। पानी के अवशोषण में मदद करता है। जो पानी जो गिर रहा है ना बारिश, उसको जमीन में पानी को नीचे तक लेकर जाने का काम करता है, और जब सूखे का टाइम रहता है या पानी का टाइमिंग जब बढ़ जाता है उस समय पौधे को पहुँचाने का काम करता है। पौधों के शुरुआती अंकुरण की गति को बढ़ाता है। जो हमारे पौधे हैं उनको शुरुआत में ही क्या करता है, उनके अंकुरण की गति को ये बढ़ाने का काम करता है। और उसके बाद में भूअस्त्र ना तो उर्वरक है और ना ही उर्वरक का कोई विकल्प है। कोई बोले कि ये खाद है तो नहीं भैया, ये कोई खाद नहीं है। आप जब भूअस्त्र का इस्तेमाल कर रहे हो तो इस्तेमाल कैसे करना है, इसको करना है एक पैकेट, एक पैकेट एक एकड़, ठीक है। आपके जो डीएपी वगैरह जो भी आपका है उसके साथ मिला के आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। और ये जब आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जब आप इसमें डीएपी की मात्रा 10 से 15% तक आप इसमें कम कर सकते हो जब आप भूअस्त्र का इस्तेमाल कर रहे हो। दो ट्राली जो गोबर की खाद है उतने इसके बराबर इसके एक पैकेट के अंदर उतने गुण पाए जाते हैं। दो ट्रॉली गोबर की खाद जो है ना, वो गोबर खाद उतना इसके एक पैकेट में इसके उतनी सारी चीजें पाई जाती हैं। ये जो दानेदार फॉर्मूला है ना, ये क्या करता है, पानी के संपर्क में आता है ना, जब धीरे धीरे घुलना शुरू होता है और नीचे जड़ों के साथ में जैसे जैसे पौधा विकसित होता है जड़ों के साथ में ये वैसा वैसा क्या करता है, चिपकते चला जाता है और उनके अंकुरण की गति को भी बढ़ाता है। और पौधे को आप जब कभी भी किसी भी स्टेज में आपका पौधा जब मान के चलिए 25-30 दिन का हो जाए, 50 दिन का हो जाए, आप कोई भी समय में पौधे को उचकाकर आप देखिए और दूसरे खेत का पौधा उचका कर देखिए, अपने पौधे की जड़ें आपको बड़ी मिलेंगी, गहरी मिलेंगी, ज्यादा मात्रा मिलेगी, उस पौधे का तना आपको अच्छा मिलेगा, उसकी पत्तियाँ अच्छी मिलेंगी। ये सब आपको भूअस्त्र से आपको ये ऐसा उसका कलर अच्छा दिखेगा, ये सब आपको भूअस्त्र से देखने और समझने के लिए मिल जाएगा। तो आप वहाँ पर इसको देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में।
अगला प्रोडक्ट की बात करते हैं तो grow magic. Grow magic advance अपने आप में नाम से ही पता चलता है कि ये एक ग्रोथ प्रमोटर है और ये आपको यहाँ पे ये सर्टिफिकेशन देखने के लिए इसका मिल जाएगा, राइट। अब ये काम क्या करता है ग्रो मैजिक, हम इसके ऊपर आते हैं। तो ग्रो मैजिक काम क्या करता है, जड़ों का विकास करता है, जितनी हमारी जड़ें हैं उनको ग्रोथ करता है, पौधों का शुरुआती विकास करता है, जो पौधों की प्रारंभिक ग्रोथ वगैरह है, ब्रांचिंग वगैरह ये सब में करता है। जड़ों की सफेद जड़, जड़ों को और तनों को मजबूत करता है। जो तंतु है सफेद, राइजोबियम बोलते हैं इनको, क्या बोलते हैं, राइजोबियम। राइजोबियम की संख्या को क्या करता है, ये बढ़ाने का काम करता है। सफेद तंतु जैसे गोले गोले जैसे जड़ों में चिपके हुए रहते हैं, उनकी मात्रा को बढ़ाता है, और वो जितने ज्यादा रहेंगे उतनी ज्यादा हमारी सफेद जड़ें और हमारा जड़ों का विकास अच्छा होगा। जो न्यूट्रिशन है उसको क्या करता है, नीचे से ऊपर लेकर जाता है, नीचे जड़ों से लेकर ऊपर तक सारे न्यूट्रिशन को लेकर जाता है। पत्तों की संख्या बढ़ाता है, उसे लंबा और चौड़ा करता है, उसे ज्यादा हरा करता है। हरा करता है मतलब यहाँ पे क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण को बढ़ाता है। प्रकाश संश्लेषण को क्या करता है, ये बढ़ाता है। पत्तों की संख्या को बढ़ाता है, और जितने ज्यादा पत्ते होंगे उतना ही पौधे, क्योंकि पत्ते क्या होते हैं, हमारे पौधे का किचन होते हैं, जहां पर पूरे पौधे के लिए खाना बनता है। तो पत्ते जितने ज्यादा होंगे उतने ज्यादा ही पौधा अच्छा रहेगा, पौधे में फ-, फूलों की संख्या अच्छी रहेगी, फलों की संख्या अच्छी रहेगी। इसलिए तो बोलते हैं ना कि पत्तियां पे जब वो, अ, कीड़े वगैरह ये सब अटैक करते हैं तो उससे हम उनको सबको बचाने का काम हम लोग करते हैं दवाइयां डालकर। उसके बाद फूलों की संख्या को बढ़ाता है और नीचे गिरने से रोकता है। जो जब फूल आने लगते हैं, जब हम इसका स्प्रे करते हैं तो फूलों की संख्या को बढ़ाता है, फूलों को ड्रॉप नहीं होने देता है और उनको नीचे गिरने से रोकने का काम ये करता है। फूलों के डेवलपमेंट, मादा फूलों की संख्या बढ़ाता है, फूलों से फलों में कन्वर्जन ज्यादा करता है, सॉरी फूलों के डेवलपमेंट, फूलों की संख्या को बढ़ाता है और मादा फूलों की संख्या को बढ़ाता है। मतलब कि, आ, होता है ना, नर और मादा फूल होते हैं, तो नर फूल झड़ जाते हैं, मादा फूल से फल आता है। तो ये क्या करता है, नर फूल को भी क्या करता है, मादा में कन्वर्ट कर देता है, तो फूलों की संख्या बढ़ जाती है। और फूलों की संख्या से क्या करता है, फिर फूलों से फलों में कन्वर्ट ज्यादा करता है। फूल जब ड्रॉप नहीं होंगे, फूल जब ज्यादा रहेंगे तो क्या होगा, फूलों से फलों में कन्वर्जन ज्यादा होगा। उसके बाद में फलों की कीपिंग क्वालिटी को बढ़ाता है। फलों की कीपिंग क्वालिटी को बढ़ाता है मतलब जो हमारे, अ, फल हैं, है ना, मान के चलिए फॉर एग्जाम्पल टमाटर है, है ना, एक फ्रू-, अपन हम एक वेजिटेबल ले लेते हैं, हमारा टमाटर है, तो टमाटर में क्या होगा, जैसे मार्केट का टमाटर दो तीन दिन में खराब हो जाता है, हमारा पाँच छह दिन लेगा। तो हमारे क्या होगा, कीपिंग क्वालिटी को क्या करता है, ये बढ़ा देता है। अब जैसे एप्पल है, एप्पल का फ्रेशनेस अगर दो तीन दिन में खत्म हो जाता है तो हमारा पाँच छह दिन में होगा। तो ये क्या करता है, फूलों की, फलों की, सबकी कीपिंग क्वालिटी को क्या करता है, ये बढ़ा देता है। अगर फूल है, फूल की कोई खेती करता है, मान के चले गुलाब में डाल रहा है, तो गुलाब में डाल रहा है तो गुलाब क्या होगा, बाकी के उससे हमारा जो गुलाब है वो ज्यादा समय तक स्वस्थ रहेगा, राइट। तो उस, इस तरीके से काम करता है। पौधों में ज्यादा मात्रा में खाना बनाने और पूरे, पूरे पौधे के शरीर में पहुंचाने का काम करता है। जब हम इसको डालते हैं तो क्या होता है कि ज्यादा मात्रा में क्या होता है, ये, अ, आपका बनता है खाना, और जब खाना ज्यादा मात्रा में बनता है तो पूरे शरीर में ज्यादा मात्रा में पहुंचाता है। अगर अब उसके बाद में क्या काम करता है, सिग्नल का काम करता है।
अगर एक पत्ते के ऊपर कोई कीड़ा आता है तो सारे पत्तों को ये सिग्नल, सारे पौधों को ये सिग्नल भेज देता है। अगर कोई बीमारी आई तो सारे पौधों को ये सिग्नल भेज देता है। सिग्नलिंग का काम इस तरीके का, इस तरीके से करता है, जैसे छुई मुई वाला नहीं होता है कि उसको छुओ तो बंद हो जाता है, वैसे ही उसी तरीके से ये उसके ऊपर क्या करता है, काम करता है कि एक ये छू, एक कहीं भी कोई बीमारी आती है तो पूरे पौधे को पता चल जाता है। अनाज का वजन बढ़ाता है, तेल की मात्रा बढ़ाता है। अनाज का वजन बढ़ाता है मतलब कि आप कोई भी किसी भी जिस जगह पर भी जिस चीज में भी आप डाल रहे हो, आपका जो फल है उसका ये वजन को बढ़ाने का काम करता है। मान के चलिए आपकी मिर्ची है तो मिर्ची का वजन आपको ज्यादा मिलेगा, उसमें जो अंदर मिर्ची में बीज होते हैं, दाने होते हैं, उनकी उनका वजन को बढ़ाता है, जिससे मिर्ची में वजन बढ़ता है। अगर टमाटर है तो उसमें जो अंदर का गुदा रहता है उसको बढ़ाता है। तरबूज है तो अंदर का पानी और जो है उसको बढ़ाता है, लाल करता है उसमें। इस तरीके से उसका वजन बढ़ाता है। अगर मान के चलिए अभी सोयाबीन में जो डाल रहे हैं तो सोयाबीन में क्या करेगा, ऑयल कंटेंट को ये बढ़ा देगा। तो आप ये नाप तोल कर सकते हो, एक पाई में जब आपका निकल जाएगा ना, एक पाई में आप अपना लेना और एक पाई में आप क्या करना, किसी दूसरे खेत का लेना और उसका वजन आप करना, खुद प्रैक्टिकल करके देखना, आपको इसके वजन में आपको अंतर देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, इस तरीके से ये बढ़ाता है। उसके बाद फल सब्जी में स्वाद, रंग, गंध की गुणवत्ता बढ़ाता है। अगर आप जिस जगह पर भी इसको डाल रहे हो वहां पर स्वाद, रंग, गंध, हर एक चीज में इसकी गुणवत्ता को बढ़ाता है। आप जहां डालोगे उसका रंग अलग रहेगा, अपने का स्वाद अलग रहेगा, उसका जो आपका गंध है उसकी खुशबू जो है वो अलग रहेगी। इस तरीके से आप जैसे धनिया पत्ती में डालोगे तो वो धनिया अपना अलग ही खुशबू करेगा। इस तरीके से आप जहां मिर्ची में डालोगे तो उसका कलर अलग रहेगा। इस तरीके से काम करता है। उसके बाद फसलें जैसे लौकी, खरबूज, ककड़ी और बेले वाली फसलों में नर फूलों को मादा फूल में ये रूपांतरित कर देता है, जिसके कारण क्या होता है कि जो बेले वाली है उनमें ये होता है, नर मादा फूल जो होते हैं वहां पर नर फूल झड़ जाता है, मादा फूल देता है, वही मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर वो क्या करता है, नर फूल को भी मादा में कन्वर्ट करके फल देता है। आपको एक समान आकार की जड़ जैसे कंद फसलें, प्याज, लहसुन, अदरक, हल्दी, गाजर, मूली, जितने भी हैं ये आपको एक जैसे मिलेंगे, एक जैसे, एक जैसा आपको साइज उनका रहेगा। इस तरीके से आप देख सकते हो ग्रो मैजिक एडवांस के परिणाम सफेद जड़ों का इस तरीके से ये क्या करता है, इस तरीके से विकास करता है। देखिए इस तरीके से ये विकास करता है। प्रारंभिक वृद्धि देखिए इस तरीके से ये फास्ट ग्रोथ करता है, पौधे को हर एक न्यूट्रिशन पहुंचाने का काम करता है, आपको ब्रांचिंग ये सब इस तरीके से करके देता है, राइट। उसके बाद इंटरनल विकास जो पौधे का होता है वो तेज होता है, पत्तियों का साइज होता है अलग अलग, जो शाखाकरण है, विपुल शाखाकरण, देखिए यहाँ से ये जो है ना ये गैप बढ़ाने का काम करता है, ये ये गैप बढ़ाने का काम करता है, तो ज्यादा ब्रांचिंग होती है, इन ब्रांचेस से भी ज्यादा ब्रांचिंग होती है। तो इस तरीके से ये हमारा ग्रो मैजिक काम करता है। इसे।